Welcome friends, तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ परफेक्ट dhaba style paneer masala की recipe, वो भी घर पे बनाने का तरीका बिल्कुल सिंपल और आसान तरीके के साथ, घर पे अवेलेबल सारी चीज़ों से, बहुत ही बेसिक इंग्रेडिएंट के साथ। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, इसके लिए सबसे पहले मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल को गर्म कर लिया और यहाँ पर ऐड करेंगे हाफ टी स्पून जीरा। जब ये भुन जाए तो यहीं पर मैंने एक बड़े साइज़ के प्याज को रफली ग्राइंड कर लिया है और उसे ऐड कर देते हैं। साथ ही ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक और फ्लेम हमारा बिल्कुल मीडियम टू लो रहेगा और इसे अच्छे से मिलाने के बाद इसे कवर करते हुए हल्का पिंक होने तक भून लेना है। तो देखिए, चार से पाँच मिनट इसे भुना है तो एक बार इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं और इसे मिलाने के बाद यहीं पर ऐड कर देंगे टमाटर। मैंने टमाटर के साथ सिर्फ दो टुकड़े काजू को भी ग्राइंड कर लिया था और एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है। यहीं ऐड कर दिया लहसुन अदरक का पेस्ट, स्वाद के अनुसार लाल मिर्च, वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर और एक टेबल स्पून भर के धनिया का पाउडर है। काश्मीरी लाल मिर्च अच्छी कलर के लिए और जार में थोड़ा सा पानी लेकर उसे ऐड कर दिया ताकि मसाले जले ना। और अच्छे से मिलाने के बाद इसे कवर कर देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे भुनना है तीन से चार मिनट के लिए, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं। देखिए, ऑयल सेपरेट होनी शुरू हो गई है तो यहीं पर ऐड कर देंगे एक टीस्पून की जितना कसूरी मेथी और साथ ही ऐड करेंगे पनीर। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम पनीर को लिया है, उसे अच्छे से ऐड कर दे। यहाँ पर पनीर ऐड करने से ये होगा कि जब हम पनीर को अच्छी तरह से ग्रेवी के साथ भुनेंगे तो पनीर के अंदर तक ग्रेवी जाएगी और टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो अब इसे कवर कर देते हैं और भुनने देते हैं। तो देखिए, तकरीबन छः से सात मिनट इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर अच्छी तरह भुना है। आप देख सकते हैं ऑयल सेपरेटेड है और आप हमारी पनीर की साइज़ को देखिए, बिल्कुल डबल हो गई है, बिल्कुल अंदर तक ग्रेवी गई है और टेस्ट बहुत ज़्यादा डिलीशियस हो जाता है। और ग्रेवी में भी पनीर का फ्लेवर बहुत अच्छे से आ जाता है। आप ग्रेवी का टेक्सचर अभी ही देख सकते हैं। और यहीं पर ऐड कर देते हैं हम, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो है मिल्क पाउडर। तो मैंने एक टेबल स्पून भर के मिल्क का पाउडर इस्तेमाल किया है, जो नॉर्मल घर पे यूज़ करते हैं। उसे अच्छे से मिला लें और सिर्फ दो चम्मच की जितना पानी, और इससे जो हमारे ग्रेवी का फ्लेवर है ना वो बहुत ही ज़्यादा क्रीमी हो जाता है और बहुत ही अच्छा एक माइल्ड फ्लेवर मिलती है। तो इसे मिला लें और कवर करके सिर्फ दो मिनट के लिए पकने दें। दो मिनट के बाद आप देखिए बहुत अच्छी तरह से ऑयल सेपरेट हो गई है। तो अब यहीं पर ऐड करते हैं फाइनली गरम मसाला का पाउडर वन फोर टी स्पून, साथ ही फ्रेश धनिया को ऐड कर देंगे और सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद अच्छी तरह से मिला लेंगे। और अच्छी तरह से मिलाते हुए सिर्फ एक मिनट के लिए ओपन में ही मिलाते हुए भुनना है। और एक मिनट में ही आप देखेंगे बहुत ही अच्छी तरह से हमारी ग्रेवी का टेक्सचर बदल चुका है। आप देखिए कितना बढ़िया टेक्सचर आया है और देखिए हमारी ग्रेवी बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग और डिलीशियस दिख रही है। तो फ्लेम को ऑफ करते हैं और स्टैंडिंग टाइम पर इसे छोड़ देंगे दस मिनट के लिए। और दस मिनट के बाद बिल्कुल तैयार है हमारा paneer masala, बिल्कुल dhaba style. आप इसका लुक सामने से देखिए और बनाना बहुत ही सिंपल था, बहुत ही आसान तरीके से घर पे अवेलेबल सारी चीज़ों से बनाएंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस होगी।